Friends, welcome back to my channel. तो फाइनली इंतज़ार ख़त्म हुआ। Railway recruitment cell central railway की तरफ से स्टाफ नर्स का वैकेंसी जारी हुआ है, ठीक है। तो ये जो है जनरल डिपार्टमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन है, जो कि पंद्रह पंद्रह जुलाई 2024 को ये नोटिफिकेशन जारी हुआ। इसमें दिया हुआ देखिए date opening online opening notification था पंद्रह को, ओपनिंग का डेट क्या है सोलह सात दो हज़ार चौबीस ग्यारह बजे से शुरू हो गया है, ठीक है। देन इसका date and timing of closing कितना है पंद्रह आठ, यानी कि पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस जो है इसका क्लोजिंग डेट है। आइए आगे देखते हैं हम लोग इसमें क्या क्या एलिजिबिलिटी है और क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग देखते हैं, वीडियो देखने से पहले अगर वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि जितने भी न्यू न्यू अपडेट्स आप तक पहुंच सके, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं हम लोग कैटेगरी। कैटेगरी क्या का निकला है स्टाफ नर्स का? स्टाफ नर्स का ये जो है वैकेंसी निकला है। डिपार्टमेंट क्या है? मेडिकल। देन हम लोग देखते हैं कहाँ किसमें कितना सीट्स है, नंबर ऑफ वैकेंसीज कौन कौन से कैटेगरी में कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज निकाले गए हैं, ठीक है। तो इसमें एससी का है चार, एसटी का है एक, ओबीसी का छः, अंडर रिजर्व का तेरह एंड टोटल जो है ये चौबीस वैकेंसी निकला है, ठीक है। अब देखते हैं कि इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगा। आइए देखते हैं। इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है certificate as registered nurse and midwife having passed, मतलब या तो आप जीएनएम किए हो, इसमें कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, ठीक है, या तो बीएससी नर्सिंग वाले स्टूडेंट इसको भर सकते हैं। The Indian Nursing Council has also laid down certain special concession for the above courses in respect of auxiliary nurse midwife, ठीक है, midwives and B grade nurses by way of reduced course period etcetera. तो इसमें जीएनएम बीएससी सारे भर सकते हैं, पोस्ट बेसिक सब भर सकते हैं, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं इसका मिनिमम क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा। तो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है indicate against each post. Age limit इसका क्या रहेगा, अंडर रिजर्व में बयालीस साल, ठीक है, ओबीजी में है पैंतालीस साल एंड एससी और एसटी का है फोर्टी सेवन ईयर्स। एंड इसमें ये भी दिया हुआ है बॉर्न ऑन और आफ्टर, तो एक जुलाई नाइनटीन एटी टू एंड इसमें है वन जुलाई नाइनटीन सेवेंटी नाइन होना चाहिए और एससी और एसटी में वन जुलाई नाइनटीन सेवेंटी सेवन तक का बॉर्न होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी अभी तक नहीं बताया गया है, इसमें एप्लीकेशन फ़ी नील दिया हुआ है। अगर आप फॉर्म भरने वेबसाइट पे जाइएगा तो हो सके वो उसमें एप्लीकेशन फ़ी दिया हो। तो जनरल इंस्ट्रक्शंस देखते हैं, जनरल सॉरी इंस्ट्रक्शंस में क्या है हमारा। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि eligibility employ should submit only offline, इसका जो सॉरी ऑनलाइन, इसका जो एप्लीकेशन होगा ये ऑनलाइन मोड पे इसका एप्लीकेशन होगा। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot R R C C R dot com, ठीक है। इस ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप इसका सारा डिटेल जान सकते हैं। और वैसे तो हमें वीडियो में बता ही दे रहे हैं सब कुछ, लेकिन इसका और भी अगर आप डिटेल जानना चाहते हैं तो ये वेबसाइट में ज़रूर जाइएगा।
नेक्स्ट हम देखते हैं, इसमें ये भी लिखा हुआ कि जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे, ये देखिए डी नंबर, जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनको कहीं भी जॉब दे सकता है, ये सेंट्रल रेलवे में किसी भी स्टेट में इसको जॉब मिल सकता है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है हमारा जो हम जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं वहीं आपको जॉब मिले, तो ये भी मेंशन कर दिया है कि जो सेंट्रल लेवल सेंट्रल रेलवे का जो वैकेंसी आया है उसमें अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो पोस्टिंग कहीं भी मिल सकता है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, इसका जो एग्ज़ाम होगा वो कैसा होगा, मेडिकल फिटनेस क्या क्या चाहिए होगा, ठीक है, ये तो दिया हुआ है, मेडिकल फिटनेस होना चाहिए। एंड रिक्रूटमेंट प्रोसेस में क्या है, रिक्रूटमेंट प्रोसेस में है कि जो एग्ज़ाम होगा वो सीबीटी मोड पे होगा, ठीक है, या तो रिटर्न और written examination, then document verification and medical examination, ये इसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस है। इसमें बोल रहा है जो सीबीटी मोड में एग्ज़ाम होगा, इसमें लिखा है CBT will conduct in single और two stage in the category where wherever applicable, ठीक है। Then है जो सी बी टी मोड में जो एग्ज़ाम होगा उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें वन थर्ड जो है वन थर्ड जो है नेगेटिव मार्किंग रहेंगे। क्या रहेंगे? नेगेटिव मार्किंग रहेंगे। वन क्वेश्चन में वन थर्ड जो है उसका नेगेटिव मार्किंग रहेगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसका मोड ऑफ एप्लीकेशन क्या रहेगा। Mode of application online mode है। Then जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, यहाँ पे दिखा हुआ है, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है इसका एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन कर सक कर लीजिएगा बिफोर क्लोजिंग डेट, ताकि आपको ये वैकेंसी का लाभ मिल सके, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्या क्या स्टेप्स है इसका जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन एप्लीकेशन में क्या क्या स्टेप्स है। इसमें करना है क्या, click on the online e application link, ठीक है, click on the new registration. Then क्या करना है, जो भी उसमें रिक्वायरमेंट है जैसे कि name, community, date of birth, employee ID, तो ये एम्प्लॉय आईडी जो है मे भी ऐसा हो सकता है कि जो ये वैकेंसी उन लोगों के लिए जो पहले से रेलवे के स्टाफ है या फिर जो उनका एम्प्लॉय आईडी होगा, तो बिना रेलवे के जॉब का एम्प्लॉय आईडी तो नहीं मांगना चाहिए। फिर भी आप एक बार एप्लीकेशन जैसी रजिस्ट्रेशन कीजिएगा तो वहाँ एक बार देख लीजिएगा। मेरे हिसाब से ये जो रेलवे का स्टाफ है जो पहले से रेलवे में जॉब कर रहे हैं उनके लिए एम्प्लॉय आईडी यहाँ पे मांगा है। नेक्स्ट हम लोग देख रहे हैं देन जो पर्सनल डिटेल्स है उसको डालना है, देन सेव एंड कंटिन्यू करना है। आगे देखते हैं, तो ये सारे स्टेप्स इसमें दिया हुआ है, स्टेप के अकॉर्डिंग आप फुलफिल कीजिएगा। जैसे ही आप एक स्टेप फुल कीजिएगा नेक्स्ट आएगा, उसके लिए तो इसमें बताने का ज़रूरत नहीं है, वो तो उसी में दे दिया हुआ रहेगा पहले से ही। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं only one application, only one application होगा। Then documents to be uploaded, document JPG format में होना चाहिए, जो भी आप अपलोड कीजिएगा। फोटोग्राफ जो है हमारा जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। साइज़ है पंद्रह टू चालीस के बी है, signature having size of ten to twenty K B इसमें दिया हुआ है। फोटोग्राफ्स दिया हुआ है, डॉक्यूमेंट में क्या क्या लगेगा फोटोग्राफ्स है यहाँ पे। फिर आता है signature, then document verification and medical examination दिया हुआ है। इनवैलिड एप्लीकेशन जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो सही से उसको सही सारा डिटेल्स एकदम राइट राइट डालिएगा, कोई भी फॉल्स रिकॉर्ड मत डालिएगा, अदरवाइज़ आपका वैकेंसी जो है, आपका जो एप्लीकेशन है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये रहा आज का सेंट्रल रेलवे तक का स्टाफ नर्स का जो वैकेंसी आया है उसके बारे में। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि जितने भी अपडेट्स न्यू न्यू आए नर्सिंग जॉब नर्सिंग vacancy से रिलेटेड वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।